आज फिर हम उसी बिंदु पर चर्चा करेंगे जिस बिंदु की प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में जरूरत है, और वो बिंदु है संस्कार निर्माण के प्रभावशाली स्टेप्स। दिलों में जगह न हथियारों से होती है न अधिकारों से होती है। सब लोग बोल लो, दिलों में जगह है, दिलों में जगह न हथियारों से होती है न अधिकारों से होती है। दिलों में जगह तो भाई साहब केवल अच्छे व्यवहार और संस्कारों से होती है। हजारों हजार साल तक हमारे तीर्थंकरों ने समाज के निर्माण और समाज के सुधार के लिए एक ही पथ को चुना था, और वो पथ था संस्कार निर्माण का पथ। कोई अगर पूछे कि तीर्थंकरों ने केवल ज्ञान प्राप्त करने के बाद मोक्ष लाभ प्राप्त करने से पहले उन्होंने अपने जीवन काल में क्या काम किया, तो मैं एक ही शब्द में वो बात कहूंगा, और वह है उन्होंने संस्कार निर्माण का कार्य किया। उन्हें पता था, केवल ज्ञानियों के केवल ज्ञान में यह पूरी तरह बोध था कि जब तक समाज में अच्छी शिक्षा और अच्छे संस्कार के बीज न बोए जाएंगे तब तक एक महान समाज का निर्माण नहीं किया जा सकता। प्रभु श्री महावीर के द्वारा चाहे अहिंसा की बात कही गई हो, चाहे सत्य की बात, अचौर्य की बात कही गई हो या ब्रह्मचर्य की बात, सभी बातों के पीछे केवल एक ही उद्देश्य था कि हम सब लोगों के जीवन में नैतिक मूल्य स्थापित हों, हर व्यक्ति को जीवन जीने की कला आए और हर व्यक्ति संस्कार निर्माण के पवित्र पथ पर अपने चार कदम आगे बढ़ाए। जन्म तो हर माता-पिता अपने बच्चों को देते हैं, वे माता-पिता सामान्य माता-पिता कहलाते हैं जो कि अपने बच्चों को केवल जन्म देते हैं, लेकिन वे माता-पिता थोड़े और ऊंचे दर्जे के होते हैं जो अपने बच्चों को केवल संतति को जन्म नहीं देते बल्कि संतति के साथ उनको संपत्ति भी दिया करते हैं। पर उत्तम माता-पिता तो वे कहलाते हैं जो अपनी संतति को जन्म नहीं देते, मात्र उनको संपत्ति नहीं देते बल्कि उनको अच्छी संस्कृति और संस्कार भी उनको दे करके अपना कर्तव्य पूरा किया करते हैं। एक माता-पिता का दायित्व केवल इतना नहीं है कि वो बच्चे को बड़ा कर दे। एक माता-पिता मरने से पहले उनका दायित्व ये नहीं कि वो मरने से पहले अपने बच्चों के लिए दो प्लॉट, एक फ्लैट अथवा दो जमीन के टुकड़े छोड़कर चले जाएं, या कोई भी दादी सा या सासू मां अपनी बहू या बच्चों के लिए चार चूड़ियां सोने की, एक हीरो का हार छोड़कर चला जाए। असली बात तो ये है कि हमने अपने बच्चों के लिए केवल विल ही लिखी है, केवल वसीयत ही लिखी है, या वसीयत में हमने कुछ उनको संस्कार भी दिए हैं। ओह, अमीर लोग अपने बच्चों को विल देते हैं, मैं कहूंगा आप अपने बच्चों को गुडविल दीजिए। अमीर लोग अपने बच्चों को केवल विल देते हैं, पर आप अपने बच्चों को गुडविल दीजिए। अतीत में कभी हमने जोधपुर के गांधी मैदान में संस्कार निर्माण से जुड़ा हुआ एक खास लेक्चर दिया था, और तब हमने उस लेक्चर के दौरान यह कहा था कि हम सोचे कि हम आने वाले कल के लिए अपनी ओर से क्या छोड़कर जाएंगे। तुम चार प्लॉट छोड़कर जाओगे तब भी बच्चे यही कहते मिलेंगे, पापा जी दो प्लॉट और खरीद कर रख लेते, आपके घर का क्या जाता। अरे उस समय तो केवल बीस लाख में मिल रहे थे, आज तो वही बीस करोड़ के हो गए। बीस साल में दुनिया बदल जाती है, तो क्या प्लॉटों के रेट नहीं बदलेंगे? चार प्लॉट छोड़कर जाओगे तब भी बेटे को कम लगेगा, और सोने के पाटले और गजरे छोड़कर जाओगे तब भी बहू रानी को आपका माल तो कम ही कम, कम ही कम लगने वाला है। हमने तब ये कहा था कि सोचो आप अपने आने वाले कल के लिए क्या छोड़कर जाना चाहते हैं। खास तौर पर जो लोग शराब पीते हैं, गुटखा खाते हैं, नशाखोरी करते हैं, चोरी या जुर्म या अपराध करते हैं, वे सोचें कि वे अपने आने वाले कल के लिए, बच्चों के लिए क्या वसीयत छोड़कर जाना चाहते हैं। वसीयत में केवल संपत्ति छोड़कर जाना चाहते हैं या अच्छे संस्कार भी छोड़कर जाना चाहते हैं, पता नहीं। हमने तब वहां पर किस भाषा में, किस भावना के साथ क्या बात कही कि एक महानुभाव अगले दिन आए, झोला भर के चलते प्रवचन के बीच में चले आए। हम सब लोग चौंक पड़े, सारी पब्लिक, हजारों लोग, पूरा गांधी मैदान चौंक पड़ा। वो आदमी आया और आकर के बीच मंच पर चला आया, झोला उसने खोला और एक एक बोतल, एक एक बोतल शराब की निकाल करके और हमारे पट्टे के पास में रखने लगा। हम भी चौंक पड़े, ये भगत कौन सा आया कि शराब की बोतलें चढ़ा रहा है। उसने करीबन बीस बाईस बोतलें निकाली, मंच पर रखी और फिर साथ में लाया हुआ पत्थर निकाला और एक एक बोतल को उठा उठा के फोड़ रहा है, एक एक बोतल को उठा उठा के फोड़ रहा है। और बाईस की बाईस हमने उससे कहा, भाई साहब आप कर क्या रहे हैं, कर क्या रहे हैं? बोले साहब क्या कर रहा हूं पता नहीं, आपके शब्दों ने मेरी आत्मा को कैसा जगा दिया और मेरे मन में आ गया, मैं अपने आने वाली पीढ़ी के लिए, अपने बच्चों के लिए शराब, शराब की वसीयत नहीं छोड़कर जाऊंगा, मैं ये गुडविल छोड़कर नहीं जाऊंगा कि मैं केवल अपने बच्चों के लिए पैसा छोड़कर गया, बल्कि आने वाले कल के लिए मेरे बच्चे गौरव के साथ कह सकेंगे, हमारे पिता वो थे जिन्होंने अपना जीवन सुधार लिया। हम एक शराबी और पियक्कड़ माँ बाप के बेटे नहीं, बल्कि हम एक नेक इंसान के बेटे हैं। उन्होंने शराब की बोतलें फोड़ डाली, शराब की बोतलें फोड़ डाली और उन्होंने कहा, उस सज्जन ने कहा, गुरुदेव मैं आज से मंच पर आपके पास आकर केवल हाथ नहीं जोड़ रहा हूं, बल्कि जिस चीज को मैं पीता था आज से उसका त्याग करता हूं, फोड़ रहा हूं, अपने घर से निकाल रहा हूं, फ्रिज में भरी हुई सारी बोतलें निकाल कर लाया हूं, यहीं पर त्याग कर रहा हूं, कोई और ना पी सके इसलिए फोड़ के उसको खत्म कर रहा हूं। और तब उसने खड़े होकर कहा, अब मैं हाथ जोड़ता हूं गुरुदेव, आप मुझे अब प्रतिज्ञा दिलाइए कि मैं आज के बाद मैं नहीं बल्कि मेरे घर में कभी भी इस तरह की गलत चीज का प्रवेश नहीं हो पाएगा। और तब हमने उसे वो नियम, वो पचखाण दिलाए। मैं यहां बैठे बैठे ही उस सिंधी भाई को अपनी ओर से साधुवाद और धन्यवाद देता हूं जिसने मरने के बाद अपने आप को सुधारने की न सोची, बल्कि जीते जी अपने आप को सुधारा, संस्कार निर्माण किया। कभी एक बहुत बड़े फिलोसोफर जिनका नाम था डायोजनीज, और डायोजनीज के पास सिकंदर जब हिंदुस्तान को जीत करके वापस लौट कर जा रहा था तो अपने गुरु डायोजनीज के पास पहुंचा और जाकर के कहा कि गुरुदेव, गुरुदेव, मैं आपके लिए इंडिया से एक बहुत अनमोल तोहफा लेकर आया हूं। और तोहफे में उसने एक शराब की बेशकीमती शराब की बोतल उन्हें पकड़ाई। भाई लोगों ध्यान रखिएगा, अगर कोई शराब तीन साल पुरानी हो जाए, कोई शराब अगर तीन साल पुरानी हो जाए तो लोग कहते हैं कि उसमें नशा और तेज चढ़ जाता है। और तीन साल पुरानी शराब जब पकड़ाई गई, इतनी बेशकीमती शराब, डायोजनीज ने शराब की बोतल देखी और सिकंदर ने कहा कि गुरुदेव, मैं ठेठ इंडिया से जितने धन माल जीत कर लाया हूं उसमें से एक सबसे पुरानी बेशकीमती आपके लिए अनमोल तोहफे के रूप में शराब, बियर अपने साथ लेकर आया हूं, यह गुरुदेव आपके लिए समर्पित है। डायोजनीज ने वो बोतल ली और बोतल को जैसे ही देखा, न जाने उनको क्या सूझी, बोतल उठाई और पास में ही पत्थर पड़ा था, उठाई और बोतल को दे फेंकी, शराब मिट्टी की मिट्टी में मिल गई। सिकंदर को तेजी आई और सिकंदर ने कहा, गुरुदेव आपने ये क्या कर डाला? अरे मैं इतनी दूर से ढोकर के लाया और आपने शराब को मिट्टी में मिला दिया। डायोजनीज ने जो बात कही, मैं चाहता हूं ये बात चाहे डायोजनीज के शब्दों में कही जाए, चाहे Chandra Prabh के शब्दों में कही जाए, पर पूरे देश में और पूरी दुनिया तक पहुंचा दी जानी चाहिए। मैं तो कहूंगा एसएमएस के जरिए ही, मैसेज के जरिए भी आप ये संदेश जरूर पहुंचाइए, क्योंकि डायोजनीज ने कहा था, ए सिकंदर, आज अगर मैंने शराब को, इस शराब को अगर मैंने मिट्टी में न मिलाया होता तो एक दिन ऐसा आता कि यह शराब मुझे मिट्टी में मिला देती।
अगर इस शराब को आज मैंने मिट्टी में न मिलाया होता तो एक दिन ये शराब मुझे मिट्टी में मिला देती। ओहो, हमें ये पुनः पुनः सोचना होगा, हम अपने लिए क्या चुनते हैं, हम अपने आने वाली पीढ़ी के लिए क्या चुनते हैं। हम लोग बारह घंटा व्यापार के लिए देते हैं। मैं कहूंगा अगर कोई व्यक्ति बारह घंटे नहीं बल्कि बारह मिनट भी संस्कार के लिए दे देगा तो उसका व्यापार करने का तरीका भी बदल जाएगा। रिश्तों में रिश्तों में अलग तरह की मिठास आ जाएगी। तीन चीजें दुर्लभ होती है, एक यार, प्यार और रिश्तेदार। सच्चा यार, सच्चा प्यार, सच्चा रिश्तेदार, तीनों चीजें दुर्लभ होती है। पर तीनों चीजों के बीच में अगर ले आएंगे हम संस्कार, तो आपको पता है अगर सच्चा यार, सच्चा प्यार और सच्चा रिश्तेदार चाहिए तो तीनों चीजों के बीच में एक ही संजीवनी चाहिए, एक ही पावर चाहिए, और वो पावर है किसका? बोलो तो संस्कार। हमारी कार संस्कार, हमारी कार संस्कार, हमारी कार। मैंने क्या कहा, सुनाई दिया आपको? चलो हाथ उठाओ और मुट्ठी बांधकर अपने आप को प्रेरित करो, मोटिवेशनल प्रेरणा दो और मोटिवेशनल प्रेरणा देते हुए अपने आप से कहो, हमारी कार संस्कार, हमारी कार संस्कार, हमारी कार संस्कार, हमारी कार। <laughs> लोग सोचते हैं Mercedes car, Fiat car, Ambassador car, Honda car और हीरो कार, जो जो भी कारें आती हैं, हम लोग तो पदयात्रा करते हैं इसलिए कारों से ज़्यादा जुड़े हुए नहीं हैं, पर मुझे ये पता है, मैं कहा करता हूं कि बेटे को अगर कार नहीं दोगे तो बेटा दो दिन हुज्जत करेगा, पर संस्कार नहीं दोगे तो जिंदगी भर हुज्जत ही हुज्जत करेगा। ताकत चाहिए, संस्कार की ताकत चाहिए, हमारे भीतर संस्कार की ताकत चाहिए। आज हम लोग संस्कार क्यों नहीं ले पा रहे हैं, क्यों नहीं दे पा रहे हैं? दुनिया में आधे लोग तो ऐसे हैं जिन लोगों के पास अपने बच्चों के पास बैठने के लिए वक्त ही नहीं है, टाइम नहीं है। वो सुबह से लेकर रात तक ऑफिस से जुड़े रहते हैं, सुबह नौ बजे निकलते हैं और रात को दस और ग्यारह बजे लौट कर आते हैं। ऐसे लोगों का उद्देश्य और लक्ष्य केवल पैसा, पैसा, पैसा हो गया है। आपको बता दूं, जैसे आप बड़े शहरों में जाएंगे, बॉम्बे बॉम्बे में अगर आप जाएंगे तो वहां बच्चा एक साल का भी होता नहीं है और उसको ऐसी स्कूलों में डाल दिया जाता है जहां पर बच्चे को खिलाते हैं, पिलाते हैं, बड़ा करते हैं, ये वो करते हैं, सब करते चले जाते हैं। घर में अगर बच्चा पैदा हो जाए तो आजकल माँ अपनी गोद में बच्चे को कम रखती है।
कौन रखती है? डिलीवरी होने के बाद अपन लोग क्या रखते हैं अपने घर में? पहले दादी सा बच्चे को गोद में रखती थी, नानी सा गोद में रखती थी, और अब कौन रखती है? बोलो जरा जोर से। हैं, क्या नाम बोला? है, दाया। अच्छा, दाई समझ लो भाई, बाई समझ लो, जो भी आप अपनी नर्स समझ लो, जो आप अपनी भाषा में कहते हैं। अब जमाना पता नहीं लोगों ने कैसी जीवन शैली अपना ली है। अब लोग, लोग कुत्ते के पिल्ले को तो अपनी गोद में रखते हैं और अपने पिल्ले को काम वाली बाई की गोद में रखते हैं। अब भाई साहब, बच्चा जन्मा तो है एक बड़े कुल में, बड़े घर घराने में, लेकिन उसका पालन कर रही है एक सामान्य कुल घर घराने की काम वाली बाई। तो फिर परिणाम ये आएगा, कुत्ते का पिल्ला तो बन जाएगा आपके जैसा अच्छा, और आपका बेटा बन जाएगा कुत्ते के पिल्ले जैसा। बदल गया है जमाना, बदल गया है जमाना। या तो आधे घर ऐसे हैं जिन लोगों में माँ बाप दादा दादी के पास फुर्सत नहीं है बच्चे के पास बैठने के लिए, और या फिर आधे घर ऐसे हो गए हैं जहां बच्चे इतने ज्यादा व्यस्त हो गए हैं कि उनके पास माँ बाप के पास बैठने के लिए वक्त निकल नहीं पाता है। दुविधा बड़ी आ गई है। कल ही जब मैं सत्संग देकर के मौन हुआ तो एक सज्जन आए और आकर कहने लगे कि बापजी क्या करूं, मैं अपने बच्चे को यहां सत्संग में कैसे लेकर आऊं, आप मुझे वो रास्ता बताइए। आज हालत ये हो गई है कि पोता एक दादे के कहने में नहीं रहा। अरे दादा ने कभी सोचा भी नहीं होगा कि उसने कभी अपने पिता के एक आज्ञा का भी, एक आज्ञा की भी अवहेलना की हो। और अब स्थिति ये आ गई कि पोता को आप कहते हैं बेटा वहां चलना है, मंदिर चलना है, नहीं नहीं दादा आप ही जाओ, मुझे कोई मतलब नहीं है, नहीं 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 आप जाओ। अरे बाप रे बाप, आपकी कभी हिम्मत नहीं हुई थी अपने पिता या दादा के सामने ना कहने की। और आज के जो बच्चे हैं, भाई लोगों ध्यान रखिएगा, आज के बच्चे माँ बाप के पेट से कम पैदा होते हैं। वो जी टीवी, वो कार्टून टीवी, वो सोनी टीवी, वो सब टीवी, वो उस टीवी के डिब्बे में से ज्यादा निकल कर आते हैं, क्योंकि माँ भी सोचती है अब बच्चा रो रहा है तो बच्चे को रोने के लिए क्या किया जाए, बोले टीवी के डिब्बे के आगे सुला दो, अपने आप उसको देखता रहेगा और उसमें मशगूल रहेगा। अरे आप नहीं जानते मेरे भाई बहनों, आपको लगता है कि बच्चे को आपने टीवी के डिब्बे के आगे सुला दिया, अरे टीवी के डिब्बे के आगे आपने नहीं सुलाया, बल्कि टीवी के डिब्बे में आने वाले टीवी के डिब्बे में आने वाले रैप के दृश्य भी वो देख रहा है, वो बलात्कार के दृश्य देख रहा है, वो चोरी और अपराध के दृश्य देख रहा है, वो गोलीबारी के दृश्य देख रहा है, और उसके दिमाग में वो सारी चीजें आती चली जा रही हैं। मैंने तो सुना है कि पहले जमाने में, पहले जमाने में पेट में बच्चा आता तो लोग स्पेशल महावीर वाणी पढ़ते, रामायण पढ़ते, गीता का पाठ करते, ताकि बच्चे में जन्म से ही संस्कार अच्छे मिल सके। अब कौन सुनाता है महावीर की वाणी को, कौन सुनाता है? अब तो सब लोग टीवी के डिब्बे के आगे बैठा देते हैं। और आजकल आपको पता है, बच्चे को पहले जमाने में बच्चे को खेलने के लिए दिया जाता था खिलौना झुनझुनिया। अब झुनझुनिया की परंपरा खत्म हो गई। अब बच्चे को रोता हो तो चुप कराने के लिए उसको मोबाइल पकड़ा दो, वो मोबाइल में देखता रहता है, चर चर, और वो दौड़ते रहते हैं, भागते रहते हैं, और बच्चा शांत हो जाता है। भाई ज़माना बदल गया, ना उनके पास समय ना इनके पास समय। परिणाम ये निकल रहा है, तुम उनकी नहीं सुन रहे, वो तुम्हारी नहीं सुन रहे, तुम उनकी नहीं समझ रहे, वो तुम्हारी नहीं समझ रहे। एक दूरी आ गई, एक ऐसी दूरी आ गई है कि हम लोगों को अब बैठकर सोचना पड़ेगा। अपनी इस 21वीं और 22वीं शताब्दी के लिए आप में से और हम में से हर किसी को सोचना पड़ेगा। अभी तो भाई साहब बीता क्या है, सन 2030 आने दीजिए, आने वाले केवल 13 साल में दुनिया सारी बदल जाएगी, हजारों सालों का इतिहास खत्म हो जाएगा और आने वाले 10 साल में सारा स्वरूप चेंज हो जाएगा, दुनिया का सारा स्वरूप चेंज हो जाएगा। हम लोगों को अब सोचना होगा। एक बिटिया, एक बिटिया अपने पिता के पास पहुंची और जाकर कहने लगी, पापा पापा जरा आप मुझे बताइए कि आप रोज के कितने कमा लेते हैं। पापा ने कहा क्यों, तुम्हें क्या मतलब? बोले नहीं पापा, आप एक घंटा का कितना कमा लेते हैं। बोले तुम्हें क्या मतलब है, मैं एक घंटा में कितना कमाता हूं कि एक दिन में कितना कमाता हूं, इससे तुम्हें क्या प्रयोजन है? बोले नहीं पापा, मुझे जानना है कि आप एक घंटे में कितने पैसे कमा लेते हैं। पापा ने कहा क्यों, मैंने कहा ना तुम्हें क्या मतलब है? बोले पापा मुझे जानना है कि आप एक घंटे में कितने पैसे कमाते हैं। बोले अच्छा तुझे जानना है तो ले जान, मैं एक घंटे में 200 रुपये कमाता हूं। पापा आप 200 रुपये कमाते हैं एक घंटे में? प्लीज पापा मुझे 100 रुपये दीजिए ना, पापा मुझे 100 रुपये दीजिए। पापा ने कहा साली बदमाश कहीं की, 100 रुपये चाहिए, करेगी क्या? अरे वही तो करेगी, वही डॉल खरीद के लाएगी और फिर उसको गुड़िया को वो पहनाएगी, ये करेगी वो करेगी, जा भग पढ़ाई करिए, जाकर के सो जा, निकल जा। पापा ने बेटी को डांट लगा दी। बेटिया सुबकती सुबकती रोती रोती अपने कमरे में चली गई और रोते रोते अपने कमरे में चली गई और ज्यादा सुबकने लगी।
पापा को लगा यार मैंने बेटी को फालतू ही डांट दिया, इतनी को डांटने की ज़रूरत नहीं थी, मैंने उसको ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा डांट दिया। वो वापस उसके कमरे में गया, बिटिया के कमरे में गया तो देखा कि बिटिया अपने माँ की तस्वीर को अपने आंचल में लिए हुए, अपनी गोद में लिए हुए सुबक सुबक कर रो रही थी। पापा पास में गए और देखा, तस्वीर को उठाया, ओ तो मम्मा की याद आ रही है तुझे, तुझे मम्मा की याद आ रही है? उसने कहा हूँ, मुझे मम्मा की याद आ रही है, मम्मा की याद आ रही है। बोले अच्छा ठीक है ठीक है, चुप, ये ले सौ रुपये। और ये कहते हुए पापा ने उसे सौ का नोट पकड़ा दिया। जैसे उसने सौ का नोट देखा, बिटिया झट से खुश हो गई, झट से उठ के खड़ी हुई, अपनी अलमारी खोली और खोल करके उसमें जो पैसे थे वो झट से उसने बाहर निकाले, निकाल करके गिनने लगी। पापा ने कहा अरे बदमाश, अरे तेरे पास तो पहले से पैसे पड़े थे, तो फिर तुमने मुझसे सौ रुपये क्यों मांगे? उसने कहा पापा मेरे पास पैसे तो थे, लेकिन पैसे थोड़े मेरे पास कम थे, पैसे तो थे लेकिन पैसे मेरे पास कम थे। और बिटिया ने रुपये गिने, उसमें से सौ रुपये गिने और सौ रुपये पापा ने दिए थे, दो सौ रुपये गिन करके पापा के पास आई और पापा के पास आकर कहने लगी, प्लीज पापा, प्लीज पापा, ये लीजिए दो सौ रुपये, प्लीज पापा ये लीजिए दो सौ रुपये। बोले किस बात के? बोले पापा ये लीजिए दो सौ रुपये, आपने कहा था ना कि एक घंटे में आप दो सौ रुपये कमाते हैं, मैं आपको दो सौ रुपये देती हूँ। पापा आज शाम को आप ऑफिस से जल्दी आ जाइएगा, आज मेरा बर्थडे है, मेरी इच्छा है कि मैं अपने पापा के साथ विश करूं, एक घंटा बैठ करके अपने पापा के साथ मैं विश करूं, किस करूं। ओहो, हम लोग इतने ज्यादा बिजी हो गए, इतने ज्यादा व्यस्त होते चले जा रहे हैं, इतने ज्यादा व्यस्त होते चले जा रहे हैं कि अब बच्चों को अपने माँ-बाप से वक्त लेने के लिए, अपने माँ-बाप से समय लेने के लिए अब दो सौ रुपये थमाने पड़ रहे हैं। पापा प्लीज एक घंटा ऑफिस से पहले आ जाइएगा ताकि मैं बर्थडे अपने पापा के साथ मना सकूं, क्योंकि पापा सुबह निकलते हैं, रात को आते हैं। बच्चा जब जगता है तब तक पापा सोए रहते हैं और बच्चा जब सोने जाता है उसके बाद पापा आते हैं। सप्ताह में पंद्रह दिन में बच्चे और बाप का मिलन भी नहीं हो पा रहा है। हम लोगों ने अपनी जीवन शैली को बहुत विकृत कर डाला है। टाइम ही नहीं देंगे, समय ही नहीं देंगे तो संस्कार आएंगे कहाँ से? हाँ, जब छोटे थे तो मैंने कहा था ना कि मेरी माँ तो मुझे गुरुजनों के Pravachan सुनकर बताया करती थी कि बेटा आज मैंने Pravachan में ये सुना, बेटा ऐसे जीना चाहिए, बेटा ऐसे करना चाहिए। हम बच्चे थे, सुन लेते थे, सुनते सुनते सो भी जाते थे। क्यों भूलते हो कि मम्मी हमें सुनाया करती थी, लोरियां सुनाया करती थी, चंदा है तू, मेरा सूरज है तू, हाँ मेरी आंखों का तारा है तू। हमें हमारी मम्मी वो लोरियां सुनाया करती थी, पर हम ये क्यों भूल जाते हैं कि मम्मा ने हम लोगों को लोरियां सुनाते सुनाते जीवन के कितने महत्वपूर्ण पाठ पढ़ा दिए थे। पर अगर हम लोग अब दादा दादी के साथ नहीं रहेंगे, उनको अपने साथ नहीं रखेंगे और केवल आप मम्मी पापा और वो एक या दो बच्चा। अब हालत तो भाई साहब ये हो गई कि पापा जॉब में जाते हैं, क्योंकि अब आपके सब लोगों के बेटे कोई इंजीनियर हो गया है, कोई एमबीए हो गया है, कोई कंप्यूटर में उसने वहाँ पर डिग्री हासिल कर ली है और ऑफिस जाने वाला व्यक्ति सुबह आठ बजे निकलता है, क्योंकि आज के तारीख में सब लोगों को जॉब करते हैं ना, तो तीस-तीस किलोमीटर दूर शहर से रहना पड़ता है, तो वो लोग फिर आठ बजे निकलना पड़ता है। अब रात को फिर वहां से बारह घंटे की आज की तारीख में जॉब होती है और बारह घंटे की जॉब करके रात को दस बजे तक आता है। अब सोचो, पापा तो गए जॉब में और मम्मी गई, बोलो आ, थोड़ा बोलो ना, अपना एक्सपीरियंस सुना दो, अगल बगल वाले का एक्सपीरियंस सुना दो। पापा गए जॉब में, मम्मी गई मॉल में। अब बच्चे तो अब संस्कार ऐसे ही बनेंगे। और आप लोग कहते हैं कि हमारे बच्चे ऐसे, हमारे बच्चे ऐसे, हमारे बच्चे ऐसे। अरे अपने बच्चों को मत कोसो कि हमारे बच्चे ऐसे, बल्कि अपने आप की मरम्मत करके देखो कि हम कैसे, अपने आप की मरम्मत करके देखो कि हम कैसे। अभी कुछ दिन पहले ही एक स्कूल में, विद्यालय में वार्षिक प्रतियोगिता हो रही थी और वहां पर बच्चों को भाषण देने के लिए कहा गया और विषय रखा गया था, मैं क्या बनना चाहता हूं। विषय क्या है? सब बोलो तो, क्या कहा मैंने? मैं क्या बनना चाहता हूं। और उसी से जुड़ा हुआ दूसरा विषय है, मैं क्या बनना चाहता हूं और क्यों बनना चाहता हूं। तो अपने सामने अपना फोकस, अपना गोल क्लियर हो जाना चाहिए कि मैं क्या बनना चाहता हूं और क्यों बनना चाहता हूं। एक लड़का आया, उसने कहा कि मैं अब्दुल कलाम बनना चाहता हूं क्योंकि उन्होंने विज्ञान जगत में अपना नाम किया, देश के राष्ट्रपति बन करके उन्होंने पूरे देशवासियों के भीतर ऊंचे सपने देखने का जज्बा जगाया। एक लड़का आया, उसने कहा कि मैं तो बड़ा होकर के नरेंद्र मोदी बनना चाहता हूं और मैं साबित करना चाहता हूं कि जब कोई एक चाय वाला व्यक्ति भी, चाय बेचने वाला व्यक्ति भी देश का प्रधानमंत्री बन करके पूरे विश्व का नेता बन सकता है, तो मेरी तमन्ना है कि मैं भी नरेंद्र मोदी बनूं। तभी एक बिटिया आई, उसने कहा कि मैं बड़ी होकर के, मैं बड़ी होकर के कल्पना चावला बनना चाहती हूं, क्योंकि मैं चाहती हूं कि जिस तरह से कल्पना चावला चंद्रलोक तक पहुंच करके उसने हमारे भारत का गौरव बढ़ाया, मैं भी ऐसे ही कल्पना चावला की तरह फिर से चंद्रलोक तक जाना चाहती हूं। अब सब लोग अपने अपने हिसाब से कोई क्या बनना चाह रहा है, कोई सचिन तेंदुलकर बनना चाहता है, कोई अमिताभ बच्चन बनना चाहता है, कोई स्वामी विवेकानंद बनना चाहता है, सब अपनी अपनी बात कह रहे हैं। तभी अब मैं आता हूं मूल मुद्दे पर। और तभी तभी एक लड़का आया और उसने आकर कहा, साहब मैंने सब लोगों के भाषण सुने हैं, पर मैं अपनी आप बीती सुनाता हूं और कोई मुझसे पूछे कि मैं क्या बनना चाहता हूं तो मैं चाहता हूं, मैं मोबाइल बनना चाहता हूं। क्या बनना चाहता हूं? सारे लोग चौंके, प्रिंसिपल चौंका, हेडमास्टर साहब चौंके, सारे अतिथिगण भी जो आए हुए थे वो भी चौंके। यार अब्दुल कलाम बनना चाहता है, वहां तक बात समझ में आती है। सचिन तेंदुलकर बनना चाहता है, वहां तक बात समझ में आती है। ये मोबाइल बनने वाली बात कैसे हुई, ये बात समझ में नहीं आ रही है। कि तभी उस बच्चे ने कहा, मैं मोबाइल इसलिए बनना चाहता हूं क्योंकि मैं देखता हूं कि मैं जब भी घर में जाता हूं, मैं एक ही चीज देखता हूं कि मेरी मम्मा मेरी मम्मा दिन भर केवल एक ही चीज में व्यस्त रहती है और वो है, बोलो तो, मोबाइल। व्हाट्सएप में, एसएमएस में, फेसबुक में, यूट्यूब में, हर समय उसकी एक से ही दोस्ती है और वो मोबाइल। मेरी मम्मी मोबाइल पर तो अंगुलियां चलाती है, मुझे याद नहीं है कि मेरी मम्मा कभी प्यार से मेरे बालों में भी अपनी अंगुलियां चलाती हो, कभी पास में बैठ करके मुझे प्यार से समझाती भी हो। अगर वो मैं थोड़ा सा भी इधर उधर का कर देता हूं, वो झट से हम पर गाली गलौच करना शुरू कर देती है, डांटना डपटना शुरू कर देती है। ओहो, कभी हमारी मम्मा ने कभी प्यार से मुझे अपनी गोद में बैठा कर न प्यार किया, न प्यार से समझाया। और जब तक मुझे प्यार से नहीं समझाया तो आज मुझे लगता है काश मैं अगर मोबाइल होता तो हर समय अपनी मम्मा के हाथ में रहता, अपनी मम्मा की गोद में मैं रहता। आदमी मोबाइल बनना चाहता है। हम लोगों ने अपनी जीवन शैली ऐसी बना डाली है। अब लोगों का जीवन जीवन नहीं रहा, लोगों का जीवन एक व्यापार बन गया है। लोगों ने बाकी चीज़ों को गौण कर दिया, केवल पैसा पैसा पैसा, मनी इन्वेस्टमेंट ही हमारे लिए मुख्य होता चला गया। मैं अब अपनी आगे बात करूं उससे पहले अब केवल आपको पहले ये समझा देना चाहूँगा, हम में से जब तक कोई व्यक्ति अपने संस्कारों के प्रति गंभीर नहीं होगा तब तक कोई भी व्यक्ति हमारी बातों को सुनकर भी अपने जीवन को सही रास्ते पर लेकर नहीं आ पाएगा। महावीर स्वामी तो 30 साल तक समाज के संस्कार निर्माण के लिए प्रयत्न करते करते मुक्त हो गए, आदिनाथ भी मुक्त हो गए, राम और कृष्ण भी मुक्त हो गए, हम और आप भी मुक्त हो जाएंगे। सवाल ये है, हमने अपनी ओर से कितने दीप जलाए?
आज अगर मैं पूछूं, चलिए मैं एक काम करता हूं, आप में से कोई भी तीन चार बच्चे खड़े होना पसंद करते हो तो खड़े हो जाइए। खुद खड़े हो, देखो एक ने हिम्मत की, मुझे पता है हमेशा बिटियां ही हिम्मत करती है। दो बिटियां खड़ी हुई, चलो आगे आ जाओ बेटा, आगे आ जाओ। एक बेटा खड़ा हुआ छोटा, चल आ जा। देखिए एक बहुत बड़े फिलोसोफर हुए जिनका नाम था अरस्तु। क्या नाम बताया मैंने? अरस्तु। अब समझिएगा, इनसे मैं सवाल करूं उससे पहले ये बात समझिएगा। अरस्तु के पास एक बहन पहुंची और जाकर कहने लगी कि गुरुदेव, मैं चाहती हूं कि मेरा बच्चा आपके जितना महान दार्शनिक और महान चिंतक बने। आप जरा मुझे बताइए कि मैं कितने वर्ष की उम्र में अपने बच्चे को आपके पास लेकर आऊं। अरस्तु ने कहा, तुम्हारा बेटा अभी कितने साल का है? बोले पांच साल का है। बोले जल्दी जाओ, दौड़ कर जाओ और अपने बच्चे को इसी समय लेकर आ जाओ। बोले मेरा बच्चा तो अभी बहुत छोटा है, पांच साल का है। अरस्तु ने कहा, ए बहन, तूने पहले से ही बहुत विलंब कर डाली है। अगर तू अरस्तु जैसा विद्वान, अरस्तु जैसा महान दार्शनिक चिंतक व्यक्ति को पैदा करना चाहती हो तो पहले से ही तूने बहुत विलंब कर दी। तूने कहा कि पांच साल का तेरा बेटा हो गया। अरे इंसान की शिक्षा की शुरुआत उस समय नहीं होती जब उसका बेटा पांच साल का होता है, बल्कि इंसान के शिक्षण की असली शुरुआत तभी हो जाती है जब बच्चा मां के पेट में आता है। जब बच्चा मां के पेट में आता है तभी से ही उसकी शिक्षा दीक्षा की शुरुआत हो जाती है। चलो बेटा माइक लो और माइक लेकर के बताओ आप बड़े होकर के क्या बनना चाहते हैं?
अच्छा इंसान।
अच्छा इंसान, वेरी गुड। और बोलिए।
मुझे भी अच्छा इंसान बनना है।
अच्छा इंसान बनना है। एक दूसरी कॉपी मत करो, अपने खुद की भावना बोलो। आगे वाले को दो। क्या बनना है?
मम्मा के जैसा।
हैं?
मम्मा के जैसा।
वेरी गुड। आगे वाले को दो।
अ, मुझे अच्छा इंसान भी बनना है और माँ बाप के सब अ, सपने भी पूरे करने हैं।
माँ बाप के?
सपने पूरे करने हैं।
माँ बाप के सपने। आपके कोई सपने नहीं है क्या?
मेरे सपने तो है।
हाँ, तो फिर अपने सपनों की बात करो ना।
अच्छा, मुझे ट्रांसलेटर बनना है।
माँ बाप के सपने वो खुद पूरे करेंगे, आप तो अपने सपने पूरे करो। बड़ा बन के, बड़ा होके क्या करना है?
बिजनेसमैन।
बिजनेसमैन बनना है, बहुत अच्छी बात है। अगले को दो। क्या होना है आपको बड़ा होकर के?
अच्छा इंसान।
हैं?
अच्छा इंसान।
अच्छा इंसान। अभी घटिया हो गया हैं? हाँ।
दूसरों के प्रति अच्छा व्यवहार रखना।
दूसरों के प्रति अच्छा व्यवहार रखना।
व्यवहार रखना।
वापस पहले से वाले से पूछता हूँ, आपने कहा कि अच्छा इंसान बनना चाहती हूँ, तो अब ज़रा पहली बात बताओ कि अच्छा इंसान बनने के लिए आदमी को क्या-क्या करना चाहिए? नहीं पता। सेकंड को दो।
जो मम्मी पापा बोलते हैं उनकी बातों को सुनना और एक्चुअली खुद से करना, मतलब अपने दिल से आना चाहिए तो वैसे करना, फिर बड़ों की बात सुनना, अच्छा व्यवहार रखना, सबसे सबसे पहले तो अच्छे से पेश आना सबके सामने।
हम्म,
वो।
वेरी गुड, ताली बजाइए इस बिटिया के लिए। अच्छा जरा एक बात बताइए कि मम्मी कभी आपको डांटती है?
नहीं, इतना भी नहीं, बट कभी कभी।
कभी कभी डांटती है, आपको बुरा लगता होगा ना?
हाँ।
हाँ, तो फिर आप कहते हैं कि आप एक तरफ कहते हैं अच्छा इंसान बनने के लिए माँ बाप के कहे हुए को ध्यान देना चाहिए, ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, और आप कहते हैं मम्मी पापा डांटते हैं तो मुझे बहुत बुरा लगता है। इसका मतलब दोनों के बीच में दूरियां हैं। अभी आपका जो एजुकेशन है, जो शिक्षा है, और माँ बाप आपसे जो करवाना चाहते हैं उसके बीच में दूरी है, गैप है। गैप कम करो और ये मत देखो कि मम्मी पापा हमें क्या कह रहे हैं, बल्कि ये देखो कि मम्मी पापा जो कह रहे हैं उसमें कितनी सच्चाइयाँ हैं और उसमें हमारा कितना भविष्य उज्जवल छिपा हुआ है। वेरी गुड बेटा, आपने कहा कि मैं बड़ी होकर के मम्मा जैसा बनना चाहती हूँ, ऐसा आपने कहा ना। चलो बताओ आपकी मम्मा की क्या-क्या खासियत है।
मम्मा अच्छा खाना बनाती है।
मम्मा अच्छा खाना बनाती है, हैं? अच्छा खाना बनाने वाली बनना चाहती हो, और कुछ नहीं करना है, केवल खाना बनाना है, बनाते रहो, पापड़ बेलते रहो। आपने क्या कहा था?
मुझे ट्रांसलेटर बनना है।
ट्रांसलेटर। अच्छा, किस चीज़ का ट्रांसलेशन करेंगे?
एक्चुअली बड़े बड़े कंपनियों में जाना है।
हाँ, आप बिजनेसमैन बनना चाहते हैं, अच्छा इंसान बनना चाहते हैं, वो दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार करना चाहते हैं। अच्छा, जरा एक बात बताओ कि बेटा आ गया, और जरा बताओ कि आपको अपनी मम्मा से क्या शिकायत है?
मम्मा मारती है।
मम्मा मारती है, नंबर एक, वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है।
मेरे को मेरे को
हाँ नहीं, वो lalitprabhu जी पूछते हैं कि किसको मारती है, पापा को या आपको? बोले कि नहीं, मेरे को ही मारती है। ठीक है। आ, अच्छा, पापा मारते हैं?
नहीं।
अच्छा, पापा नहीं मारते हैं। पहले जो ज़माना था वो अलग ज़माना था, पहले पापा ठोकते थे और मम्मी बचाती थी, और अब मम्मा ठोकती है और पापा बचाते हैं। ज़माना भाई जो है सो हकीकत है। अच्छा, मम्मा से दूसरी क्या शिकायत है?
पूजा करने नहीं जाता हूँ तो चिल्लाती।
तो मतलब मम्मा आपको जो कहती है कि पूजा करने जा बेटा, पूजा करके आ मंदिर में, तो वो ये बात अच्छा कह रही है कि बुरी बात कह रही है?
अच्छा।
अच्छा कह रही है, तो फिर हमें वो बुरा क्यों लगता है? Open your heart. हाँ बोलो। मम्मा, मम्मा जब आपसे कहती है पूजा करके आओ, भाई मैं भी जब छोटा था ना तो मुझे भी मेरी मम्मा कहती थी मंदिर जाके आओ नहीं तो नाश्ता नहीं मिलेगा, है नाश्ता नहीं मिलेगा। हम भी छोरे बदमाश कम नहीं थे, तो हम लोग क्या करते थे, हमें कहते थे मंदिर जाओ, पूजा करके आओ, दर्शन करके आओ। तो हम लोग छोटे बच्चे थे, जितना ये है उतने ही शरारती हम भी थे। हमको ये तीस मतलब कोई भगवान महावीर के अवतार तो है नहीं, तो हम लोग भी जाते थे झट से मंदिर में जाके तिलक, जैसा अभी इसने लगाया हुआ है ना तिलक, तिलक लगाया और दौड़ के आ जाते, मम्मी मम्मी जल्दी नाश्ता कराओ, भूख लग गई, पूजा करके आ गए, मंदिर जाके आ गए, क्योंकि तिलक वो सिंबल होता था कि हम मंदिर जाके आ गए हैं। तो अब जरा एक बात बताओ कि मम्मा आपसे कहती है कि मैं बेटा पूजा करके आओ, आपने ये भी कबूल कर लिया कि मैं पूजा करने के लिए जो कहती हूँ अच्छी बात है, बुरी बात नहीं है, तो हमें इस अच्छी बात को सिखाने के लिए मम्मा को thank you देना चाहिए या
नहीं है।
ये कहना चाहिए मम्मा चिल्ला रही है, क्या कहना चाहिए? चलो बोलो।
Thank you देना चाहिए।
thank you. कहाँ है मम्मा, कहाँ है, ढूंढो।
नहीं आई।
वेरी गुड, मम्मा ने बेटे को भेज दिया और मम्मा खुद नहीं आई। वेरी गुड। आज घर में जाके मम्मा को कहना कि मम्मा thank you thank you thank you, तीन बार thank you कहना। बोले क्यों बेटा ये क्या हुआ? बोले मैंने आपको गलत समझ लिया कि आप मुझे चिल्लाती हैं, जबकि आप मेरे जीवन के सुधार के लिए मुझे मंदिर भेजना चाहती हैं। अच्छा आप जिद करते हैं क्या?
नहीं, ज़्यादा नहीं।
जिद करते हैं? अच्छा थोड़ी करते हैं, अच्छा ठीक है, ज़्यादा नहीं करते हैं। गुस्सा करते हैं?
हाँ।
हाँ नहीं, मम्मा ज़्यादा करती है कि आप ज़्यादा करते हैं?
मैं।
अच्छा मैं, हाँ तब फिर बेचारी वो मम्मा चिल्लाएगी और करेगी क्या। ओके चलिए जाओ नीचे खड़े हो, इधर आओ बेटा। अच्छा चलो बेटा एक बात बताओ कि आ, आपको पापा से कोई शिकायत है क्या?
नहीं।
है ना?
नहीं।
नहीं है ना यार। मम्मा से है क्या?
यस।
अच्छा मम्मा से है, अच्छा ठीक है। ये कहते नहीं पापा से कोई शिकायत नहीं है। पापा से, अब भाई पापा बेचारा सुबह सुबह निकल जाता है, रात को आता है, शिकायत करने का मौका कहाँ मिलता है, दिन भर तो माँ, माँ को ही संभालना पड़ता है। अब आज की तारीख में, पहले ज़माने में, पहले ज़माने में भाई अलग व्यवस्था होती थी, आज के ज़माने में मम्मा को ही, पापा और मम्मा दोनों के दायित्व एक ही महिला को पूरे करने पड़ते हैं। क्यों मैंने सही कहा ना? सही कहा तो ताली बजाओ। हाँ ये अच्छा चलो बताओ, आपकी मम्मा यहाँ है क्या?
नहीं।
आपकी भी मम्मा नहीं आई? अच्छा आप अकेले आए। अच्छा चलो फिर तो बोल दो ओपन होकर के, मम्मा से क्या क्या शिकायत है? नंबर एक,
मम्मा मारती है।
मम्मा मारती है, ठीक है, तो मम्मा को चेंज करें? पापा को बोल दें मम्मा को चेंज कर दो, ये मम्मा मारती है दूसरी लेके आओ।
नहीं। नहीं।
<laughs> नहीं नहीं नहीं, मम्मा तो यही चाहिए। अच्छा मम्मा मारती है, अच्छा बताओ मम्मा क्यों मारती है?
शैतानी करता हूँ।
मैं शैतानी करता हूँ। अब शैतानी करोगे तो बेटा वो मारेगी ही, है ना? तो अपन आज से अपने आप से वादा कर लो, दिल पर हाथ रख करके, कि मैं आज से शैतानी नहीं करूंगा।
नहीं करूँगा।
मैं आज से क्या नहीं करूंगा?
शैतानी।
जोर से बोलो तो, पब्लिक के सामने मुंह करके बोलो, और यहीं से खड़े खड़े होकर के मम्मा को जोर से बोलो, मम्मा मैं आज से शैतानी नहीं करूंगा।
शैतानी। मम्मा, मम्मा
थोड़ा जोर से बोलो, आज से मैं शैतानी नहीं करूंगा,
आज से मैं शैतानी नहीं करूँगा।
आज से मैं शैतानी नहीं करूंगा, आज से मैं शैतानी नहीं करूंगा।
आज से मैं शैतानी नहीं करूँगा। आज से मैं शैतानी नहीं करूँगा।
अपने आप से प्रॉमिस करो, दिल पर हाथ रखो, अपने आप से प्रॉमिस करो। प्रॉमिस बोलो, promise, promise, promise.
Promise, promise, Promise.
Thank you. जाओ बेटा। सवाल आता है हम कौन से संस्कारों से अपने आप को संस्कारित करें। नंबर एक, पहला संस्कार, और वो है स्वच्छता का संस्कार। पहला संस्कार सब बोलो तो कौन सा? स्वच्छता का संस्कार। दूसरी बार फिर बोलो तो कौन सा संस्कार? स्वच्छता का संस्कार। तीसरी बार फिर अपने आप को बोलो और कहो कि पहला संस्कार कौन सा है? स्वच्छता का संस्कार।
भारत का अगर लोग, आप लोग भाग्योदय चाहते हैं, अपने देश से अगर सच्चा प्रेम करते हैं, तो मैं कहूंगा भारत के लिए आज अगर सबसे बड़ी जरूरत है तो केवल इस बात की है कि हमारा भारत साफ सुथरा होना चाहिए। यहां पर न गंदगी करो और न किसी को करने दो। हमारा पहला संकल्प हो, मैं गंदगी नहीं करूंगा और किसी और को करने नहीं दूंगा। स्वच्छता स्वर्ग की जननी है। जहां जहां स्वच्छता होती है वहां वहां स्वर्ग का अवतार अपने आप हो जाया करता है। अपन लोग विदेशों में जाते हैं। कल शाम को ही यहाँ के संघ के अध्यक्ष श्री भंवर जी बैठे थे, जापान जाकर आए, अभी अभी तीस लोग जाकर आए थे। तो कल ही वो पहुंचे और आकर के तारीफ करने लगे, साहब जापान क्या है, जापान क्या है, जापान क्या है, इतना स्वच्छ, कहीं एक कंकर भी देखने को नहीं मिलता, कहीं भी कोई पत्ता भी देखने को नहीं मिलता, लोग बड़े ईमानदार हैं। मैं अपना मोबाइल भूल गया था, सौ किलोमीटर आगे चला गया और तब मुझे याद आया मेरा मोबाइल तो मैं भूल गया। मैंने वहां फोन कराया, फोन कराते पता चल गया आपका मोबाइल यहां पड़ा है और उसी समय कोरियर से रवाना करके और मेरा मोबाइल मुझे पहुंचा दिया गया। कितने गौरव के साथ आप कहते हैं कि जापान कितना सुंदर है। आप अपने देश का भी यही स्वरूप बनाइए, अपनी आहुति दीजिए और आहुति देकर के ये संकल्प लीजिए, अरे आपसे सामायिक नहीं होती मत कीजिए, मंदिर जाना नहीं होता मत कीजिए, पर कम से कम गंदगी तो मत कीजिए। हम लोग अपनी तरफ से गंदगी तो न करें। कितने गौरव से कहते हैं अमेरिका ऐसा, सिंगापुर ऐसा, दुबई ऐसा, पर, पर मेरे भाई अगर ये हिंदुस्तान आने वाले दस साल के लिए, अरे मैं तो कहता हूं कि भारत सरकार बुलेट ट्रेन चला पाए कि ना चला पाए, पर बुलेट ट्रेन पर जितना खर्चा होने वाला है केवल उतना खर्चा अपने देश की सफाई पर लगा दे तो हर गली गांव अपने आप में बुलेट ट्रेन बन जाएगी, यहीं पर स्वर्ग उतर करके आ जाएगा। आज अगर हम लोग स्वच्छता के प्रति अगर जागरूक होते हैं तो हिंदुस्तान में डॉक्टरों की जरूरत 50% कम हो जाएगी, अस्पतालों की जरूरत 50% कम हो जाएगी, बीमारियां कम हो जाएगी, दवाओं की खपत कम हो जाएगी। क्यों? हमने गंदगी फैलाना बंद कर दिया। गंदगी नहीं फैलाएंगे तो परिणाम ये होगा कि बैक्टीरिया नहीं फैलेंगे, गंदगी नहीं फैलेगी, बीमारियां नहीं फैलेगी, डेंगू और चिकनगुनिया जैसे रोग नहीं फैल पाएंगे। हम लोग पता नहीं जागरूक क्यों नहीं हो पाते हैं। हम लोगों ने क्या ये समझ लिया है कि गंदगी में भी कोई धर्म होता है? स्वच्छता ही स्वर्ग का पहला द्वार है। मैं कहूंगा आप प्रतिदिन स्नान कीजिए, अपने आप को स्वच्छ कीजिए, कपड़े प्रतिदिन धुले हुए पहनिए। अगर आपको लगता है आपके शरीर में पसीना ज्यादा आता है तो मैं कहूंगा दो बार ड्रेस बदलिए, पर अपने पसीने से लथपथ कपड़े दोबारा स्वीकार मत कीजिए। अपने नाखूनों को काटिए।
जापान में, चीन में लोग खाना खाते हैं चाकू और चम्मच से, अपन खाना खाते हैं अपनी अंगुलियों से, अपने हाथ और अंगुलियों से अपन लोग खाना खाते हैं। और अगर हम लोग नाखून बढ़ाकर रखेंगे, एक बात तय है, खाना जब भी खाओगे तो थोड़े अन्न के कण तो नाखून में भी अटके रह जाएंगे और परिणाम ये निकलेगा कि दिन भर में पड़ा पड़ा वो अन्न सड़ेगा और शाम को फिर जब खाना खाओगे तो वही सड़ा हुआ अन्न का कण हमारे पेट में जाएगा। अगर आपको अपनी हेल्थ से प्रेम हो, अगर आपको स्वास्थ्य से प्रेम हो, तो मैं कहूंगा पहला नियम अपनाओ, मैं अपने आप को स्वच्छ रखूंगा, न केवल अपने आप को बल्कि अपने घर के वातावरण को, अपने घर के आसपास के वातावरण को। लोग मंडल बनाते हैं ना, लोग मंडल बनाते हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ पर मंडल है जन कुशल सूर्य मंडल, इनको मैं पूछूं उनका काम क्या है, बोले सोमवार सोमवार दादा के सामने बैठकर भक्ति करना। अरे भाई, भक्ति करना बहुत अच्छी बात है, पर महीने में एक दिन ही सही, जितने भी मंडल जो भी देश में रहते हैं, अगर ये बीड़ा उठा लें कि हम महीने में तीस दिन भक्ति करेंगे, पर महीने में एक दिन हम स्वच्छता के लिए समर्पित करेंगे। जिस मंदिर में तुम जाते हो वहां जाकर के केवल तीस दिन भक्ति करते हो, मैं कहूंगा इकतीसवें दिन वहां जाकर के सफाई करो, वहां की छतों को साफ करो। अरे मूर्ति पर जल और दूध चढ़ाना आसान है, पर मूर्ति जहां बैठी है उसकी छतों को जाकर के साफ करना यह रुद्राभिषेक करने के समान ही है। मंदिर की छतों पर जाओ, जाकर देखो। आप अपने घर की छतों पर जाएं, लोग कहते हैं वास्तु दोष ठीक करना है, और वास्तु दोष को ठीक करने के लिए कोई तो लाता है लाफिंग बुद्धा का स्टैच्यू ला करके अपने घर में रखता है, कोई हिन हिनाते हुए घोड़ों का चित्र लगा करके अपने घर के वास्तु दोष को ठीक करता है, या फिर कोई लोग सोचते हैं घर में आईना लगा दो तो उससे वास्तु दोष ठीक हो जाएगा। मैं कहूंगा अगर घर का वास्तु दोष ठीक करना है तो सबसे पहले घर में जो फालतू का अटाड़ा पड़ा है उसे निकालकर बाहर फेंक दो, आपके घर का वास्तु दोष अपने आप ठीक हो जाएगा। कुल देवता, कुल देवता वहां नहीं रहते जहां घर में मंदिर बना होता है। कुल देवता वहां आकर रहते हैं जहां घर में साफ और सफाई होती है, जहां घर स्वच्छ होता है, वो घर मंदिर के समान होता है, और जहां स्वच्छता है वहीं पर कुल देवताओं का निवास है। आपको पता है आप लोगों ने अपने कुल देवताओं को कहां बैठा रखा है? <laughs> लोग अपने घर में जो स्टोर रूम होता है ना, उस स्टोर रूम के एक कोने में ले जाकर छोटा सा आड़ा बना देते हैं। इधर में आशापुरा माता, उधर में नाकोड़ा भैरूजी, इधर में ये वो सब छोटी छोटी वो, वो जो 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 चीज़ें होती है वो सब ले जा करके बैठा देते हैं। एक बाई डेढ़ के एक छोटे से आड़े में ले जा करके उनको फंसा देते हैं, बैठा नहीं देते, मेरे भाषा में तो फंसा देते हैं उनको। मेरे प्रभु जी, घर में कुल देवताओं के परमात्मा के लिए बिठाने के लिए उतना ही इज्जत भरा स्थान बनाइए जितना इज्जत भरा स्थान आप अपने खुद के बैठने के लिए और घर में आने वाले अतिथियों के बैठने के लिए आपने जितना सुंदर और हाई लेवल का आपने जो कुछ बनाया है, जब उतने ही हाई लेवल का जब आप अपने कुल देवताओं के बैठाने का स्थान बनाएंगे तो कुल देवता स्वर्ग में नहीं रहेंगे बल्कि आपके अपने घर में आकर के निवास करेंगे। न मैं गंदगी करूंगा और न करने दूंगा, न मैं गंदगी करूंगा और न मैं करने दूंगा। मेरे तो मैंने कहा ना, ना ये जो मंडल भी बैठे हैं ना, मैं कहूँगा महीने में एक दिन, भाई बहनों आप लोग जो मंदिर जाते हैं ना, थानक जाते हैं, मैं कहूँगा आप महीने में एक दिन एक सामायिक कम कर लो। हम्म, महीने में एक सामायिक कम कर लो, एक दिन मंदिर की पूजा मत करो और एक दिन काम करो। आप जिस थानक में जाकर सामायिक करते हैं, जिस मंदिर में जाकर सामायिक अपनी पूजा करते हैं, उस मंदिर की बाहरी सफाई में अपने आप को लगाइए। अगर आपने बाहर के रूप रूपाई को भी अगर सुंदर किया तो उस दिन भी आपको पूजा का वही फल मिलने वाला है। अब मैं तो वहाँ, यहाँ जो दादाबाड़ी है ना, मैं वहाँ रहता हूँ, तो मैं देखता हूँ कि ऊपर रहता हूँ, जिधर भी नज़र डालता हूँ छतों पर तो कचरा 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 नज़र आता है। अब मैं तो अतिथि हूँ इसलिए ज़्यादा बोल नहीं पाता, पर वो लोग जो लोग यहाँ बैठे हैं उन ट्रस्टियों से इतना ज़रूर कहूँगा, स्वच्छता को मंदिर परिसर का पहला पगथिया बनाइए। चार फूल कम चढ़ाएंगे तो चलेगा, पर जो चढ़े हुए वहाँ सड़ रहे हैं उनको पहले साफ सफाई करवाइए। ये आपका और हम सब लोगों का पहला दायित्व है। स्वच्छता का संस्कार। घर में गंदगी मत करो, अपने कमरे में गंदगी मत करो, हम्म, नाखून साफ रखो, खाना खाओ तो हाथ धो करके उसके बाद खाना खाओ। हो सके तो अपनी थाली भी धो करके रखो खाना खाने के बाद। ये मत सोचो कि घर में बाई आएगी तभी वो थाली धोएगी। अरे मेरे भाई बहनों, सुबह जब हम जाते हैं तो अपनी बैठक हम धोते हैं, तो खाना खाते हैं तो हमारी थाली कोई और धोने की हुज्जत क्यों उठाए। एक सेकंड लगता है, थाली उठाई, पानी डाला, साफ करके रख दिया। साबुन से धो सके तो अच्छी बात, पर कम से कम उसको सड़ने के लिए ना रहने दें। मैं तो कहूंगा भाई, अगर आप भोजन भी करते हैं ना, मैंने कभी बहुत पहले देश के नाम एक अच्छा सा पैगाम दिया था, और वो पैगाम था, उतना ही लो थाली में कि व्यर्थ न जाए नाली में। सब बोलो तो क्या कहा मैंने? उतना ही लो थाली में कि व्यर्थ न जाए नाली में। दोबारा बोलो तो, उतना ही लो थाली में कि व्यर्थ न जाए नाली में।
देखिए, मैं आज आपको एक बहुत अच्छा नियम दिला देता हूं, अगर आप लेना पसंद करते हो तो मैं आपको एक नियम दिला देता हूं, और नियम मेरा छोटा सा नियम होगा। देखिए, मैं आपको उपवास करने के लिए आज नहीं कह रहा हूं, अट्ठाई करने के लिए नहीं कह रहा, तेला करने के लिए नहीं कह रहा, दीक्षा लेने के लिए नहीं कह रहा, महाराज बनने के लिए नहीं कह रहा, संत बनने के लिए नहीं कह रहा। मैं आपको केवल एक छोटा सा आज नियम दिलाता हूं। जो लोग लेना चाहें वो लोग नियम ले लो। भाई, ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मैं मानता हूं दुनिया में कुछ लोग भोजन करते हैं और कुछ लोग प्रसाद ग्रहण करते हैं। मैं कहूँगा आप भोजन को भी प्रभु का प्रसाद मान करके ग्रहण कीजिए ताकि एक कण भी जूठन न जाए। और मैं केवल एक ही नियम दिला रहा हूं, और नियम केवल इतना सा है, मैं आज के बाद शपथ लेता हूं कि मैं अपनी थाली में एक कण भी जूठन नहीं छोड़ूंगा। क्या कहा मैंने? यह भी देश की बहुत बड़ी सेवा हो गई भाई साहब। अगर आप अगर आप किसी के दिल को नहीं दुखाते हैं, उसके दिल को खुशियां देते हैं, तो यह भी रक्तदान हो गया। अगर आप किसी थके हुए इंसान की पीठ थपथपाते हैं तो यह भी श्रमदान हो गया। और अगर आप जूठा जूठा छोड़ने का अगर नियम बना लेते कि मैं आज के बाद किसी भी तरह का अन्न का कण जूठा नहीं छोड़ूंगा, तो यह भी अन्न दान करने के समान हो गया कि मैं जूठन नहीं छोड़ूंगा। खाना लो, धाप के खाओ, प्रेम से खाओ, जीमण में जाओ तब भी खाओ, घर में रहो तब भी खाओ, पर नियम केवल एक ही रखो, आप तीन नहीं तैतीस आइटम खाओ, खाने के लिए कोई मना ही नहीं, पर जैसे ही थाली में भोजन लो अपना नियम याद रखो, मैं जूठन, मैं जोर से बोलो तो मैं, तीसरी बार बोलो तो मैं। ये बहुत कठिन नियम है, ये दिखने में बहुत आसान है, ये उपवास करने से भी ज़्यादा कठिन काम है। ईश्वर ने, प्रकृति और परमात्मा ने भोजन करने के लिए बनाया है, जूठन छोड़ने के लिए नहीं बनाया। और जैन धर्म तो कहता है कि जूठन छोड़ने से अन्न सड़ता है, सड़ने से बीमारियां पैदा होती है, बैक्टीरिया पैदा होते हैं, बीमारियां पैदा होती है। अगर आपको दुनिया से प्यार है, इंसानियत से प्यार है, पशु पक्षियों से प्यार है, मैं कहता हूं भाई आपको गाय को रोटी देनी है दो, झूठी रोटी तो मत दो। आपको किसी कुत्ते को रोटी देनी है, रोटी दो, पर जूठन मत दो। आपको नहीं पता, आप जूठन छोड़ देते हैं। जिन लोगों को खाने को नहीं मिल रहा है वो वहां आकर के उन पत्तलों के पास बैठ बैठ करके वो खाते हैं, आपका जूठन खाते हैं। मैं कहता हूं पहले से दो रसगुल्ला अलग से निकालो, ले जाओ और किसी को खिलाओ, पर जूठन छोड़ करके जूठा छोड़ना अपने लिए पाप और अपराध समझो। और स्वच्छता का पहला संस्कार डालने के लिए मन बना लो, मैं आज से, कितने लोग बोलेंगे अब आगे, मैं आज से, कितने लोग बोलेंगे आज से? कितने लोग हैं जिनके भीतर आत्मा है? मैं आज से क्या करूं? हाथ खड़ा करने का मतलब जानते हैं आप? प्राण जाए पर, प्राण जाए पर अपने घर में जूठा नहीं छोड़ेंगे, पर कहीं जाएंगे तो भी जूठा। भाई साहब दो थाली लेकर के बैठो, एक थाली वो जिसमें अगले ने पुरसा है, एक थाली अलग से लेकर बैठो, जितना जितना चाहिए उतना लो, प्रेम से खाओ और जो बच गया वापस ले जाकर के जमा करवा दो, पर जूठन मत छोड़ो। जूठन छोड़ना अन्न का अपमान है। जूठन छोड़ना अन्न का अपमान है। दुनिया में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको खाने को भी नहीं मिलता और हमें खाने को मिलता है तो हम जूठन छोड़ते हैं। ओहो, अन्न देवता का सम्मान करना सीखो और ये भाव रखो कि मैं जूठन। अब देखता हूं, मैं हाथ जुड़वाता हूं सबसे, कितने लोग हैं हाथ जोड़कर अब ये नियम लेते हैं। पहले हाथ खड़ा करके बता दो ताकि एक बार नजर मेरी पड़ जाए। आप स्वच्छता का संस्कार, और टोपी वाले दादाजी आपका हाथ नीचे कैसे, आप अभी जूठा छोड़ेंगे हैं? अच्छा अच्छा, आप थाली धोकर पीते हैं, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। थोड़ा ईमानदारी से हाथ खड़ा करो तो। चलिए दोबारा हाथ जोड़िए और मैं नियम दिलाता हूं। बोलिए हम नियम लेते हैं, जोर से बोलो दोबारा, हम नियम लेते हैं। अरे जो हाथ नहीं उठाया उसको सुना के बोल दो, हम नियम लेते हैं। हाथ थोड़ा ऊपर करके बोलो, कहीं बेईमान लोग अभी भी नीचे हैं ताकि मुझे पता चल जाए कि वो अपने देश का सम्मान करते हैं या नहीं, अन्न का सम्मान करते हैं या नहीं। बोलो हम नियम लेते हैं कि हम भोजन में जूठन नहीं छोड़ेंगे, भोजन में जूठन नहीं छोड़ेंगे, भोजन में जूठन नहीं छोड़ेंगे। अब हाथ खड़ा करके बताइए कितने लोगों ने ईमानदारी से नियम लिया है? भोजन भगवान का प्रसाद है और प्रसाद कभी जूठा नहीं छोड़ा जाता, सम्मान के साथ ग्रहण किया जाता है। आप भी आज के बाद जूठा नहीं छोड़ेंगे? खड़े हो तो भैया, असली ताली तो इस माइक वाले के लिए बजाओ कि जिसने ये नियम लिया कि मैं भी ये जूठन नहीं छोड़ूंगा। भैया वो तबले वाले और केसी वाले हैं हैं अभी नियम लिया है, ठीक है। जागे तभी सवेरा। और अगर आपने संस्कार के नाम पर पहला अगर ये संस्कार जोड़ लिया तो भी अपने आप में पर्याप्त है, और वो है आज से हम जूठन नहीं छोड़ेंगे। क्यों भाई वीडियोग्राफर जी, आपने भी नियम लिया है?
ये कहते हैं, वीडियोग्राफर साहब कहते हैं कि मैं कभी जूठन नहीं छोड़ता और सोमवार के दिन जिस दिन व्रत करता हूं तो थाली धो करके पीता हूं। ये जैनी हो गया। अरे भाई, हमें तो ये समझाया गया है कि खाना खाने के बाद अगर थाली धोकर पी लेते हो तो आपको एक आयम्बिल करने का शुभ फल प्राप्त हो जाता है, तप का फल प्राप्त हो जाता है। ले लो भाई, नियम ले लो अपना, ठीक कर लो जिसको जो ठीक करना है। तो पहला संस्कार स्वच्छता का संस्कार। आपके घर में बहनों जो फालतू की साड़ियां पड़ी है ना, हटाओ, हटाड़ा पहनने वाले नहीं, वो पुरानी साड़ियां जो हो गई ना शादी की, वो जो 20 साल पुरानी है, वो 20 साल पुरानी जो साड़ियां उनको निकाल के फेंको। हाँ, आपको अगर आपको दूसरी शादी करनी हो तो भली संभाल संभाल के रखो। <laughs> अगर दूसरी शादी करनी हो कि भाई मुझे फिर वो काम में लेनी है तो फिर भली पहनो, नहीं तो पुराना अटाड़ा निकाल निकाल के फेंको। फालतू उनको संभाल संभाल के रखना पड़ता है, निकालो, किसी ज़रूरतमंद को दे दो। बहुत सारे लोग ऐसे हैं, आपके पास तो वो फालतू का सजा सजा के रखा हुआ है, पर बहुत सारे लोग ऐसे हैं आपके पास तो 2000 की साड़ी पहनने को है, उनके पास 20 रुपये वाली साड़ी पहनने को है। आप ले जाके उनको दे दो, किसी की दुआ भी लगेगी और आपका परिग्रह भी कम होगा। उनकी दुआ भी लगेगी और आपका परिग्रह भी कम होगा। हम तो ये मानकर चलते हैं, कुत्ता भी अगर बैठता है तो जहां बैठता है पहले सफाई करता है, बाद में बैठता है। तुम जिस परिसर में रहो उसे कंचन की तरह चमका करके रखो। कमरे भले 20 नहीं 10 ही बनाओ, पर जितने बनाए हैं उनका स्वरूप नीचे से लेकर ऊपर तक ऐसा रहना चाहिए कि कोई अंगुली फेरे तो उसके हाथ में रंज या मिट्टी नहीं आनी चाहिए। आदमी के अंदर जाते ऐसे लगना चाहिए जैसे वो 5 स्टार होटल में आ चुका हो। ओहो, सफाई को महत्व दो। विदेश जाते हो, सफाई को महत्व देते हो। मैं कहता हूँ, कल को कोई आपके घर पर, आपकी धर्मशाला में, आपके स्थानक में आए तो कहे साहब हम वहाँ गए थे, आनंद आ गया, आनंद आ गया, ऐसे लगता है हम जापान घूम के आ गए। भारत गंदा मिलता है इसलिए जापान घूमने की इच्छा होती है, और अगर भारत ही साफ सुथरा हो जाए तो जापानी हिंदुस्तान में आएंगे कि अगर देश देखना है तो भारत जाकर के देखो, वहाँ की साफ सफाई देखो। संस्कार दूसरा, और वो संस्कार है सम्मान का संस्कार। दूसरा संस्कार क्या बता रहा हूं आपको, जोर से बोलो तो, सम्मान का संस्कार। तीसरी बार फिर बोलो तो, सम्मान का संस्कार। सम्मान देकर ही सम्मान पाया जाता है। क्या किया जाता है? सम्मान देकर ही सम्मान पाया जाता है। देखिए, हम कहीं भी अगर किसी भी कार्यक्रम में जाते हैं, वहां बड़े-बड़े संत महंत जो भी होते हैं, हम जब तक वो सब लोग नहीं बैठ जाते हम नहीं बैठते। हमारे सामने कोई साध्वी भी आती है तो एक जैन धर्म की परंपरा है कि संत बड़े होते हैं, साध्वी छोटी होती है, पर हमारे सामने अगर साध्वी भी आती है तो भी हम उन्हें उसी भावना के साथ उनका अभिवादन करते हैं जिस भावना के साथ वो हमारा अभिवादन करते हैं। अरे हम तो कहते हैं भाई श्रावक भी अगर हमारे सामने आता है, सदगृहस्थ भी हमारे सामने आता है, वो कहता है बाप जी धोख मथेण वंदामी, तो हम हाथ यूं करके नहीं खड़े हो जाते हैं। हम क्या करते हैं जरा बताइए तो, हम लोग क्या करते हैं? कौन जवाब देगा खड़े होकर के?
जब हम आपको हाथ जोड़ते हैं तब आप भी झुक के हमें प्रणाम करते हैं।
वेरी गुड। वो पीछे वाले क्या बोलेंगे देखते हैं, वो दादाजी खड़े हुए हैं, देखिए क्या कहते हैं।
हम जब आपको मथेन वंदामी बोलते हैं तो आप हमारे सामने हाथ जोड़ के प्रणाम करते हैं।
Very good, very good, very good. ये इस बिंदु से सीखो। हाँ, वो कुछ कहना चाहते हैं, देखते हैं वो हाथ खड़ा करके वो क्या कह रही हैं। अच्छी बहन जी,
आप हमें हंसकर खुशी से मन की बात ऐसे कि आपको दिल में लगता है हाँ मेरे अच्छे चाहने वाले आ गए हैं।
आप हमारे अच्छे चाहने वाले आ गए, वेरी गुड, वेरी गुड। चलिए,
जय जिनेंद्र। कल की बात है, जब मैं यहाँ से Pravachan से बाहर निकली तभी आप ही मिले थे मेरे को।
हाँ,
मैंने झुक के आपको प्रणाम किया तो तुमने स्माइल दिया और वापस मेरे को किया तो मेरे को बहुत अच्छा लगा वो।
ओ बहुत अच्छा लगा, वेरी गुड। अच्छा, आप कुछ बोलेंगे? चलिए देखते हैं वो क्या बोलना चाहते हैं।
साहब जी, मैं एक द- आठ दस दिन पहले दादावाड़ी में दर्शन करने आया था।
शॉर्ट में, शॉर्ट में।
तभी आपने बोला था मैं वंदन करने आया था, मैंने बोला था आपका पदवी क्या है, तो इस हिसाब से खमास ना देना है।
हाँ,
तो आपने बोला कि जो तुमको देना हो दो, मत दो, आनंद रहो, खुश रहो, मंगल रहो। आपने ऐसा बोला था मेरे को।
हाँ, इन्होंने पूछा आपकी पदवी कित क्या है, आचार्य उपाध्याय है, मुनि है, क्या है, तो मैं उसके हिसाब से खमास बना दूं। मैंने कहा यार इसमें पदवी में मत पड़ो, तुम्हें जितने खमास में देने तुम तुम्हारे दे दो।
नहीं तो मत दो, ऐसा आपने बोला था।
हाँ, नहीं तो मत दो, कोई दिक्कत नहीं है, तुम्हारे देने की इच्छा है तो दो ना, वो भी मत दो। प्रणाम करवाने की भावना नहीं है, प्रणाम करने की भावना है, क्योंकि हमें पता है कि प्रणाम करने से कुछ मिलने वाला है, आशीर्वाद देने से तो कुछ नहीं मिलने वाला। हाँ प्रभु जी,
गुरुजी, हम जब भी आपको प्रणाम करते हैं तो आप, अ, आवकार ऐसा करते हैं कि प्रभु जी आप आओ, प्रभु जी पधारो पधारो, <laughs> दिलीप प्रभु पधारो, ऐसा।
आओ, कहते हैं कि पधारो। हाँ, तो फिर भाई साहब हमारा क्यों पानी उतारते हैं, आप आओ बोल करके। ओ दिलीप प्रभु पधारो। ओहो, उनकी पत्नी ने भी कभी पति परमेश्वर नहीं माना होगा, पर हम उन्हें पति परमेश्वर मानते हुए कहते हैं पधारो प्रभु जी, दिलीप प्रभु पधारो। अरे मेरे भाई, सम्मान हमेशा हमेशा सभी लोग याद रखो, सम्मान हमेशा देने की चीज होती है, सम्मान कभी भी लेने की चीज नहीं होती। ये कभी मत सोचो कि चार लोग मुझे माला पहनाए, बल्कि हमेशा यही सोचो कि मैं चार लोगों को जाकर के माला कैसे पहनाऊं। सम्मान हमेशा ईश्वर ने देने के लिए बनाया, सम्मान कभी लेने के लिए नहीं बनाया। इसलिए सम्मान देने से अहंकार टूटता है। इसलिए जब भी मौका मिले अगले के पांव छुओ, प्रणाम करो, आदर अदब दो, आदर अदब दो। हम इसीलिए कहते हैं अमीरायत बाद में हासिल करो, अदब पहले हासिल करो।
अमीरायत बाद में हासिल करो, अदब पहले हासिल करो, तालीम बाद में लो और तहजीब पहले लो, शिक्षा बाद में लो और संस्कार पहले लो। देखिए, मैं आपको एक छोटी सी घटना बताकर आपको मोटिवेशनल प्रेरणा दूंगा, और प्रेरणा ये, इसमें धार्मिक प्रेरणा भी छिपी हुई है, क्योंकि भगवान श्री महावीर ने तो उत्तराध्ययन सूत्र का पहला अध्याय ही आपको पता है कि नहीं है क्या है? कोई बता सकता है उत्तराध्ययन सूत्र का पहला अध्याय क्या है? वेरी गुड, वो बहन जी को दीजिए तो। उत्तराध्ययन सूत्र का पहला अध्याय, पहली बात क्या है? महावीर क्या समझाना चाहते थे दुनिया को?
विनय।
विनय, वेरी गुड। भगवान महावीर का सबसे प्रमुख आगम है उत्तराध्ययन सूत्र, उसका पहला अध्याय, पहला शब्द है और वो है विनय। और उसी विनय की बात मैं आपको कह रहा हूं, और मैं कहता हूं सम्मान का संस्कार दो। और मैं आपको छोटी सी मोटिवेशनल प्रेरणा लेने के लिए घटना ये सुनाता हूं कि एक फैक्ट्री में गार्ड खड़ा है, एक तो मेन गेट पर और एक गार्ड खड़ा है फैक्ट्री के अंदर जाने वाला जो गेट है वहां पर। एक तो है मेन गेट पर और एक है फैक्ट्री के अंदर जाने के लिए जो गेट है वहां पर खड़ा है। तो लोग रोज आते हैं, सैकड़ों उसमें ऑफिसर, स्टाफ, सब लोग काम करते हैं, सब लोग अंदर आते हैं। तो गार्ड का काम क्या होता है, कोई बताएगा? गार्ड जो सिक्योरिटी गार्ड वहां खड़ा है और जब भी कोई ऑफिसर या चौकीदार जो भी खड़ा है वहां पर, वो क्या करता होगा? कौन बोलेगा? खड़े हो, स्टैंड अप, और खड़े होकर के जवाब दीजिए, क्या करता होगा? सही आपने जवाब दिया, सैल्यूट मारता है। और जब सैल्यूट मारता होगा, पर आपको पता होगा कि जितने भी अधिकारी निकलते हैं ना, वो गार्ड तो सैल्यूट मारता है, पर अधिकारी कभी वापस सैल्यूट नहीं मारता, वो केवल यूं ही करता है, हम्म, हम्म, या सीधा यूं करके निकल जाता है। अब बात यह समझने की है कि उन सारे अधिकारों में एक अधिकारी ऐसा था कि जब भी कोई गार्ड, सिक्योरिटी गार्ड उनको हाथ जोड़ करके सैल्यूट मारता या प्रणाम करता, तो वो भी वापस बदले में हाथ जोड़ता था, सिर झुका करके उनका अभिवादन, अभिवादन किया करता था। ये नित्य क्रम था। वो जब भी आता, गार्ड उन्हें सैल्यूट मारता और वो वापस हाथ जोड़ता, सिर नवाकर अभिवादन करता और अपनी ऑफिस के लिए अंदर चला जाता। एक दिन, एक दिन शुक्रवार की शाम थी, शनिवार और रविवार दो दिन फैक्ट्री बंद रहती थी, और शुक्रवार की शाम को जब वो काम कर रहा था, करते करते न जाने उसे झपकी लगी और वो वहीं, अ, टेबल पर अपना सिर रख करके सो गया। सारा स्टाफ चला गया, सारे ऑफिसर्स चले गए, वो अकेला अंदर रह गया। और उस कंपनी की व्यवस्था थी कि जैसे ही सारे कर्मचारी बाहर निकलते हैं कि मान लीजिए कि छह बजे है और छह बजते ही सारे स्टाफ पहले चले गए, तो ठीक सवा छह बजते ही ऑटोमेटिक वहां के सारे दरवाजे बंद हो जाते थे। और उस दिन ऐसा ही हुआ कि छह बजे सारा स्टाफ चला गया और सवा छह बजते ही अचानक सब ऑटोमेटिक सब बंद हो गया। और जैसे ही बंद हुआ कि अंदर की लाइट भी बंद हो गई, एसी बंद हुआ, पंखा बंद हुआ और उस आदमी की नींद, गर्मी के कारण उसकी आदमी की नींद खुली। अरे अंधेरा, चारों तरफ अंधेरा, क्या करे क्या करे, फंस गया। अरे मुझे नींद लग गई, शुक्रवार था, अब कल शनिवार छुट्टी, रविवार छुट्टी, सोमवार को सुबह नौ बजे अब वापस फैक्ट्री खुलेगी। वो उलझ गया, बड़ा पसोपेश में आ गया। उसे एक अलग तरह का फोबिया होने लगा, डर लगने लगा और अंदर से उसे लगना लगा कि जैसे उसका बीपी हाई हो रहा है। लगभग वो 20 मिनट तक इस हुज्जत में रहा होगा कि अचानक 20 मिनट के बाद में लाइटें जली, 20 मिनट के बाद में लाइटें जली, ऑटोमेटिक सारे दरवाजे खुल गए और अ-, अंदर दरवाजा खुलते ही वो गार्ड दौड़ा दौड़ा अंदर आया देखने के लिए, अंदर दौड़ा हुआ आया और जैसे ही अंदर आया कि उसने साहब को सामने खड़ा देखा। बोले साहब साहब अनर्थ हो जाता अगर बंद रह जाते आप 3 दिन के लिए, सफोकेशन में आपकी मृत्यु हो जाती, सर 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 जल्दी बाहर निकलिए। और वो जैसे ही ऑफिसर लाइट जलती हुई देखता है, गार्ड को अपने सामने आकर देखता है, वो बाहर आता है, ठंडी सांस लेता है। उसने आकर पूछा, तुमने कैसे पहचाना कि मैं अंदर रह गया? आखिर क्या वजह रही कि तुमने पहचान लिया कि मैं अंदर रह गया? बोले सर और कोई ऑफिसर अगर अंदर रहता तो हम में से किसी को भी पता नहीं चलता, पर एकमात्र आप ही ऐसे ऑफिसर हैं, एकमात्र आप ही ऐसे ऑफिसर हैं जो जब भी अंदर आते हैं हम आपको प्रणाम करते हैं, सैल्यूट करते हैं और आप बदले में हाथ जोड़कर हमें सम्मान देते हैं और आप हाथ जोड़कर हमारा अभिवादन करते हैं। मुझे याद आया, याद आया कि और कोई ऑफिसर जाता तो याद नहीं रहता, पर आप जब भी आते हैं आपका अंदर जाना भी याद रहता है और आपका बाहर निकलना भी याद रहता है। आज आप बाहर नहीं निकले तो मुझे लगा कि आज वो ऑफिसर तो दिखाई नहीं दिए कि जो हाथ जोड़ करके अपने स्टाफ का, अपने फोर्थ क्लास के स्टाफ का भी, सिक्योरिटी गार्ड का भी सम्मान करना जानता हो। मुझे लगा कि कहीं ऐसा ना हो कि सर कहीं अंदर रह गए हों। बस यही सोच करके मैंने दरवाजा वापस खुलवा दिया, लाइट जलवा दी और मेरा संदेह हकीकत में बदल गया। आप अंदर थे सर, आप केवल इसलिए बच गए, आप इसलिए नहीं बचे कि आप बड़े ऑफिसर थे, आप इसलिए बच गए क्योंकि आप छोटे आदमी को भी सम्मान देना जानते हैं। आप इसलिए नहीं बचे कि आप बड़े ऑफिसर थे, बल्कि आप इसलिए बचे क्योंकि आप छोटों को भी सम्मान देना जानते हैं। अरे मैं कहता हूं, आप हर किसी को सम्मान दो, भाई को सम्मान दो, पड़ोसी को सम्मान दो, पत्नी को सम्मान दो, साली को सम्मान दो, अपने घर में काम करने वाली आने वाली बाई को भी सम्मान दो। भाई को भी तू तू मत बोलो, भाई को भी सम्मान देना सीखो, बच्चों को भी सम्मान देना सीखो। आजकल तो वैसे भी कई घरों में परंपरा चल पड़ी है कि अपने बच्चे और बच्चियों को भी लोग आप कह करके संबोधित करते हैं। भाई साहब आप कहकर संबोधित करते हैं, आप उन्हें सम्मान दे रहे हैं। सम्मान की परंपरा सम्मान के बीज आपके घर में स्थापित होने चाहिए। एक दूसरे को सम्मान देना हमारे भीतर आना चाहिए। सुबह उठो, मम्मी पापा को प्रणाम करो, ये सम्मान है। सुबह उठो, मम्मी पापा को प्रणाम करो, ये सम्मान है। मैं तो कहूंगा बहनों, आप जितनी भी बहनें सुबह उठो तो उठ करके अपने पति को भी प्रणाम करो। सुबह उठो और उठ करके अपने पति को भी प्रणाम करो। और अगर पतिदेव लोग भी हैं तो मैं कहूंगा सुबह उठ करके केवल उबासियां मत ठोको, सुबह उठो, हाथ जोड़ो, पत्नी की तरफ नजर डालो और कहो महालक्ष्मी प्रणाम। ओह, आप कह के देखो, पत्नी का आपके प्रति, आपका पत्नी के प्रति नजरिया पॉजिटिव बन जाएगा, व्यवहार पॉजिटिव बन जाएगा, लड़ाई झगड़े कम हो जाएंगे, घर का तनाव और टेंशन कम हो जाएगा। सम्मान देने में बड़े फायदे हैं। बच्चों को भी सम्मान देना सिखाओ, घर में अतिथि आए पांव छूना सिखाओ, एक दूसरे की आदर अदब करना सिखाओ, चाचा को भी सम्मान देना सिखाओ। सम्मान दोगे तो ही बदले में सम्मान मिल पाएगा। अपमान, अगर आप अहिंसा में विश्वास रखते हैं, अगर आप अहिंसा में विश्वास रखते हैं तो ये नियम जरूर लो। अहिंसा तभी जीवित होती है जब आदमी अपने जीवन में प्राणी मात्र के प्रति सम्मान का भाव लेकर आता है, तभी अहिंसा जीवित और साकार होती है। और इसीलिए मन में ठान लो, आज के बाद मैं कभी किसी का अपमान नहीं करूंगा, आज के बाद मैं कभी किसी का अपमान नहीं करूंगी। क्या कहा मैंने? आपने क्या सुना? क्या नहीं करेंगे आज के बाद? खड़े होइए तो, इधर आइए तो। ओ welcome बेटा। ओ,
आज के बाद हम किसी का अपमान नहीं करेंगे।
खुद का भी अपमान नहीं करेंगे, मम्मी का भी अपमान नहीं करेंगे, पापा का भी अपमान नहीं करेंगे।
खुद का भी नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, नहीं करेंगे,
हम क्या करेंगे उनका?
सम्मान करेंगे।
मैं तो कहूंगा, आपके छोटा या बड़ा भाई है क्या?
छोटा,
छोटा भाई, मैं तो कहूंगा ए बहिना, तुम ये भी संकल्प लो कि मैं आज के बाद कभी अपने छोटे भाई का भी अपमान नहीं करूंगी। क्या कहा मैंने? अपने
छोटे भाई का,
हैं? किसका नहीं करेंगे?
छोटे भाई का।
छोटे भाई का। अरे तुम छोटे भाई को, है क्या आपका भाई आया क्या? आया क्या?
हम्म, आया संस्कार।
छोटा भाई है क्या? कहाँ है? मतलब आपके छोटे भाई का नाम ही संस्कार है क्या? अरे ये तो बहुत अच्छी बात है भाई, ताली बजाओ तो इनके मम्मी पापा के लिए कि इन्होंने अपने बच्चे का नाम ही रखा है संस्कार। वेरी गुड। कहाँ है भाई?
अरे कहाँ है इसका छोटा भाई, कहाँ है? है क्या? तो खड़े होके दौड़ के आओ ना। मैंने देखा यार आज आपके फायदे की बात कही है ना, दौड़ के आओ, दौड़ के आओ, दौड़ के आओ। चलो एक बात बताओ, दीदी कभी डांटती है आपको?
बहुत।
बहुत, ठीक है। आ, अच्छा बताओ, आप भी कभी दीदी से झगड़ा करते हैं?
हर रोज।
हर रोज। अच्छा, दोनों एक माजने के ही हैं, ठीक है। ये दीदी इसको बहुत डांटती है और ये भी, आप भी कमी नहीं रखते, दोनों एक जैसे हैं। पर आज अगर ये आपकी बड़ी दीदी अगर ये प्रण करती है कि मैं आज के बाद कभी अपने छोटे भाई का अपमान नहीं करूंगी, तो आप बोलिए इनको क्या बोलना चाहेंगे?
मैं आज से कभी भी संस्कार का अपमान नहीं करूंगी।
नहीं करूंगी। तो आप वापस क्या वादा करेंगे उनसे?
मैं भी दीदी का अपमान नहीं करूँगा।
मैं भी दीदी का अपमान नहीं करूंगा। दोबारा बोलो तो। अरे बाकी के बच्चे भी सब सुन लो,
मैं दीदी का अपमान नहीं करूँगा।
जितने बच्चे बैठे हैं सब बोल लो तो, मैं भी अपनी दीदी का अपमान नहीं करूंगा। और यहाँ जितनी बिटियां बैठी है वो भी बोल लो कि मैं अपने भैया का अपमान। खड़े हो तो स्टैंड अप। कौन कौन है जो कंवारे हैं? कितने कंवारे हैं? शादी के बाद तो झगड़ा कम होता है, पर शादी से पहले ही झगड़ते हैं, हैं? वो क्या है कि शादी के बाद तो पति पत्नी झगड़ने लग जाते हैं, इसलिए उधर का कोटा उधर चला जाता है, इधर का कोटा उधर चला जाता है। इतने कंवारे लोग हैं, चलो दिल पे हाथ रखो। जितने कंवारे लोग हैं दिल पे हाथ रखो और दिल पे हाथ रख करके बोलो, हम नियम लेते हैं
हम नियम लेते हैं कि आज के बाद कभी भी
कि आज के बाद कभी भी अपनी बहन, बोलो अपनी बहन या अपने भाई का अपमान नहीं करेंगे।
अपनी बहन या भाई से नहीं करेंगे।
प्यार करो भाई, प्यार करो, प्यार करो भाई, प्यार करो। जितना तुम प्यार करोगे एक दिन शादी हो जाएगी, घर अलग अलग हो जाएंगे, बहन चली जाएगी, भाई अपने घर में चले जाएंगे, पर तुम्हें याद करके आंसू ढुलकाएंगे, मेरी दीदी थी ऐसी जो मेरा इतना प्यार और सम्मान रखती थी, इतना प्यार और सम्मान रखती थी। बच्चों वादा किया अपने आप से? वादा किया? हाथ खड़ा करके बताओ, वादा किया कि नहीं अपने आप से? Welcome, ताली बजाइए इन बच्चों के लिए। Thank you, thank you, thank you. हम भगवान महावीर की अहिंसा में विश्वास रखेंगे, करुणा में विश्वास रखेंगे, एक दूसरे के भाईचारे में, सम्मान में विश्वास रखेंगे। और इसकी शुरुआत होगी, हम आपस में झगड़ना बंद करते हैं। अरे भाई, प्यार करने के लिए ज़िंदगी छोटी पड़ती है, तो फिर झगड़ने के लिए काहे से टाइम अपन निकालते हैं। बहना को प्यार करो, भाई को प्यार करो, गले लगाओ, आपस में मिलो, खिलो, हंसो, एंजॉय करो। जो आदमी ज़िंदगी का एंजॉय करता है उसको फिर एंजॉयग्राफी कराने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।